बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ केस दर्ज, आचार संहिता का किया उल्लंघन भाजपा नेता और कैसरगंज सीट से सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। उन पर आचार संहिता के उल्लंघन का मामला दर्ज किया गया है। बता दें कि बृजभूषण शरण सिंह पर बिना अनुमति के काफिला निकालने का आरोप है। गोंडा। उत्तर प्रदेश के कैसरगंज संसदीय सीट से भारतीय जनता पार्टी, भाजपा के मौजूदा सांसद व भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ शनिवार को आदर्श चुनाव आचार संहिता व निषेधाज्ञा के उल्लंघन के आरोप में प्राथमिकी दर्ज की गई है। एक वरिष्ठ अधिकारी ने इस मामले की जानकारी दी। जिलाधिकारी, जिला निर्वाचन अधिकारी नेहा शर्मा ने पत्रकारों को बताया कि सिंह ने सक्षम प्राधिकारी से अनुमति के बिना एक दर्जन से अधिक वाहनों के काफिला के साथ शुक्रवार को अपने निर्वाचन क्षेत्र में जनसंपर्क किया था। धारा 144 का किया उल्लंघन। डीएम नेहा शर्मा ने बताया कि इस संबंध में कटरा बाजार के फ्लाइंग स्क्वाड टीम एफएसटी के प्रभारी व पशु चिकित्साधिकारी डॉ। नजमुल इस्लाम द्वारा भारतीय दंड विधान की धारा 188 व 171 एच के तहत अभियोग दर्ज कराया गया। प्राथमिकी में कहा गया है कि 12 अप्रैल 2024 को सुबह 10:30 बजे से लोकसभा क्षेत्र कैसरगंज से भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह द्वारा थाना खरगूपुर क्षेत्र में कटरा विधानसभा क्षेत्र के ग्राम मल्लापुर, गोपाल बाग, भोला जोत, गोकर्ण शिवाला, भट्टपी, भवनियापुर, देवरिया कला, पिपरा भोदर, सुसगमवा, असिद्धा, लहदोवा, राजा जोत, अनंतपुर, चौराभारी, नौवा गांव में करीब 25-30 गाड़ियों के काफिले के साथ जनसंपर्क किया गया। वर्तमान में आसन्न लोकसभा चुनाव के दृष्टिगत धारा 144 लागू होने के कारण उनका यह कृत्य कानून का उल्लंघन है। इस तरह की चौथी बड़ी कार्रवाई जिलाधिकारी ने कहा कि जनपद में आदर्श चुनाव आचार संहिता के उल्लंघन को लेकर यह चौथी बड़ी कार्रवाई है। इससे पूर्व तीन प्राथमिकी दर्ज कराई जा चुकी हैं। उन्होंने स्पष्ट किया कि जिला प्रशासन आदर्श चुनाव आचार संहिता का प्रभावी अनुपालन कराने के लिए प्रतिबद्ध है। किसी के द्वारा इसका उल्लंघन किए जाने पर कड़ी हाई कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वहीं थानाध्यक्ष दिनेश सिंह ने बताया कि एफएसटी प्रभारी की तहरीर पर सुसंगत धाराओं में अभियोग दर्ज कर विवेचना उपनिरीक्षक मृत्युंजय सिंह को सौंपी गई है। बृजभूषण शरण सिंह को भाजपा ने अभी तक प्रत्याशी घोषित नहीं किया है। कैसरगंज में पांचवें चरण में 20 मई को मतदान होगा। इनपुट भाषा। दो कट्टा मंगाकर यहीं ठोक देंगे। दारोगा जी ने दलित युवक को फिल्मी अंदाज में दी धमकी। वीडियो वायरल लोकसभा इलेक्शन 2024। मायावती के मंच से नेता ही नदारद, सिर्फ गार्ड और नारे लगाने वालों के बीच दिखीं बसपा प्रमुख। सामने आया वीडियो।